यह है हिंदी HD movie channel. अब जैसे मैं इसे क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर पहले ही ये मैसेज आ जा रहा है कि copyright infringement के कारण ये वाला चैनल बंद हो गया। अब मैं कोई और चैनल सर्च कर लेता हूँ, एक मूवी डालूंगा तो बहुत सारे चैनल आ जाते थे। तो जैसे ये वाला है, जैसे ये वाला चैनल है, ये 4.4 मिलियन सब्सक्राइबर वाला चैनल है। अब ये चैनल बंद तो नहीं हुआ है, लेकिन अगर आप इसके स्क्रॉल करके देखोगे तो इसके सारे कंटेंट डिलीट हो गए। फरवरी 10 के बाद कोई भी कंटेंट नहीं है और जो भी कंटेंट है उसमें कोई भी वीडियो नहीं है, वो जस्ट IMDb का यहाँ पर लिंक दिया हुआ है। ये एक चैनल है जिसमें 3.4 मिलियन सब्सक्राइबर थे, ये भी बंद हो गया है। ये primeroom आप देख सकते हैं जो कि काफ़ी फेमस चैनल था। अगर आप कोई वेब सीरीज़ डाउनलोड करना चाहते हैं तो उस पर भी 165 के सब्सक्राइबर थे, ये भी बैन हो गया है।
जी हाँ, telegram की सबसे बड़ी चैनल इंडिया में जो थी वो हिंदी HD movies थी और उसको फाइनली बैन कर दिया गया। अगर आप उस चैनल से जुड़े हुए हो तो आपको पता चल ही गया होगा, ये 2 दिन पहले हुआ है, बट मैंने इमीडिएटली वीडियो नहीं बनाया। मैं वॉच कर रहा था कि एक्चुअल में हो क्या रहा है। आइडिया तो मुझे पहले भी लग गया था और इसका हिंट मैंने पिछली वीडियो में भी दिया था। जब telegram का नया अपडेट आया था उसमें एड सर्विस लॉन्च करने की बात हुई थी, तो मैंने उसी टाइम हिंट दे दिया था कि कुछ ना कुछ तो बड़ा होने वाला है।
बहुत सारी जो एड सर्विस चैनल पर चल रही है काफ़ी मिसलीडिंग होती है, एड्स कुछ और रहता है, आप पहुंच कहीं और जाते हैं, तो ये काफ़ी गलत हो रहा है। तो इस चीज़ों को फिक्स किया जाएगा। हो सकता है इन सारे चैनलों पर एड्स पर कार्रवाई होगी और पूरा क्लीन कर दिया जाएगा। हो सकता है जितनी भी पायरेसी चल रही है telegram पर उन सारे चीज़ों को बंद किया जाएगा।
सो मैं वॉच इसलिए कर रहा था कि ये वाला सीन पहले भी हुआ है इस चैनल के साथ और उस टाइम रिकवर हो गया था, बट उस टाइम बैन होने के कारण कुछ और था, लेकिन अभी कुछ और है। अब एक्चुअल रीजन क्या है वो तो नहीं पता, बट मैं जब वॉच कर रहा था अगले ही दिन मैंने देखा कि सारे जो भी चैनल है मूवीज रिलेटेड सारे एक एक करके बैन होने लगे। अगर जो भी चैनल बचा हुआ है उसके सारे कंटेंट आपको डिलीटेड मिलेंगे, बट एक दो पोस्ट मिलेगा जिसमें कोई भी वीडियोस वगैरह नहीं होगी। एक्चुअल में ऐसा हुआ है कि जब ये बड़ी चैनल ब्लॉक हो गई ना, तो छोटी चैनल है या इमीडिएटली जो इस सेकेंडरी चैनल है वो सारे पैनिक में आ गए और उन्होंने अपने सारे कंटेंट को डिलीट कर दिया है ताकि उनके साथ भी ऐसा ना हो, एटलीस्ट इससे उनके सब्सक्राइबर तो बच जाएंगे। और दूसरा ये भी हो सकता है कि एक जो बड़ी चैनल होती है उसकी सब्सिडरी चैनल बहुत सारी होती है, वो बैकअप चैनल बना के रखते हैं। हो सकता है ये सारे बैकअप चैनल हो और उन्होंने जैसे ही उनका मेन चैनल ब्लॉक हुआ उन्होंने अपने बैकअप चैनल का सारे कंटेंट डिलीट कर दिया ताकि उनके सब्सक्राइबर बेस तो बने रहें। लेकिन मैंने बहुत सारी अदर चैनल्स को भी सर्च किया है जो कि बहुत ज़्यादा बड़ी चैनल नहीं है, तब भी उनके सारे कंटेंट या तो डिलीटेड है या खुल ही नहीं रहे। मतलब copyright infringement के कारण वो चैनल एकदम से इनएक्सेसिबल हो गए हैं। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि telegram इतने बड़े चैनल, मतलब सबसे बड़े चैनल ऑलमोस्ट 7 मिलियन सब्सक्राइबर थे hindihdmovies के, उस चैनल को ब्लॉक कर दिया और उससे रिलेटेड सारे जो भी पायरेटेड कंटेंट शेयर करते तो सारे चैनल को एकदम से बंद कर दिया गया है। तो ऐसा क्या हुआ है telegram में और क्या उनका आगे का मूव होने वाला है और आपको कैसे telegram में किस तरह के कंटेंट बनाने चाहिए ताकि आपका चैनल कभी बैन ना हो, ये सारी चीज़ें आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो हिट the subscribe button और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना। एक्चुअल में telegram में ऐसा कोई रूल में चेंज नहीं किया है जिससे हमें पता चले कि इस रूल में चेंज होने के कारण ये सब हो रहा है। ये बस स्पेकुलेशन है। जब telegram का नया अपडेट आया था न्यू ईयर पर, तो उन्होंने बोला था कि telegram को रन करने के लिए उन्हें पैसे की ज़रूरत है। अब इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर बेस हो गए हैं तो उनको इस एप्लीकेशन को रन करने के लिए काफ़ी पैसे खर्च करने पड़ते हैं। अब और इस एप्लीकेशन को एज it is अगर रन करना है तो उन्हें कोई ना कोई एड सर्विस लॉन्च करनी पड़ेगी और उन्होंने हिंट दे दिया था कि एड सर्विस आने वाले है इसी ईयर। अब जब एड सर्विस लॉन्च होती है, जो भी पायरेटेड कंटेंट या जो भी ऐसे इलीगल कंटेंट शेयर होते हैं ना, उन सारे चीज़ों को क्लीन किया जाता है। और ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। सबसे बढ़िया एग्जाम्पल तो यूट्यूब ही है। यूट्यूब जब स्टार्ट हुई थी तो उसमें भी ऐसा ही कुछ हुआ करता था, जहाँ पर पायरेटेड कंटेंट मतलब फुल की फुल मूवीज आपको वहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। बट जैसे ही यूट्यूब को सीरियसली लिया गया, सारे कंटेंट को डिलीट करके फिर एड सर्विस लॉन्च की गई थी। सो ऐसा यहाँ भी होने वाला है। ये बस मेरा स्पेकुलेशन है, मैं कोई गारंटी नहीं दे रहा हूँ कि ऐसा ही होगा, बट ऐसा हो सकता है। नाउ अगर अभी तक आपका चैनल बैन नहीं हुआ है तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा, जो भी कंटेंट आपके चैनल पर है उसको इमीडिएटली आप डिलीट कर दो और अपने सब्सक्राइबर को बता दो कि अभी कुछ ऐसी इश्यूज चल रही है, उसके कारण हम अभी चैनल पर कंटेंट नहीं डालेंगे, लेकिन आप चैनल पर बने रहना। तो इस तरह आप अपने सब्सक्राइबर को होल्ड कर पाओगे और बाद में अपने जो चैनल है उसको किसी और कैटेगरी में चेंज कर सकते हो। हो सकता है कुछ सब्सक्राइबर आपके लूज हो, बट ऑलमोस्ट 80% सब्सक्राइबर आपके साथ रहेंगे। मेरे हिसाब से अब पायरेटेड कंटेंट चलाना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि telegram के रडार में ये चीज़ें आ गई है और वो रेगुलरली इन चीज़ों को बैन करता रहेगा। तो अच्छा रहेगा कि आप अपनी कैटेगरी को चेंज कर दें, ऐसे कंटेंट सेलेक्ट करें जो कि लीगल है, जो कि पायरेसी रिलेटेड नहीं है, तो वो सारे कंटेंट अगर आप शेयर करते हो तो telegram पर अच्छा ग्रो कर पाओगे। सो कौन सी ऐसी कैटेगरी हो सकती है? सबसे पहले e commerce, affiliate marketing, trading stock से रिलेटेड अगर आप कुछ इन्फो देते हैं वो चैनल भी अच्छी है, educational related channel, memes channel या नॉलेज रिलेटेड, या बहुत सारी ऐसी कैटेगरी है जिसमें कभी भी आप पर बैन नहीं लगेगा। इन सारे चैनलों को आप यहाँ पर ग्रो कर सकते हैं बहुत अच्छे से। telegram की एक बहुत अच्छी खासियत है, यहाँ पर इंप्रेशन टू व्यू रेशियो बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर जो भी आप पोस्ट शेयर करते हो वो सारे बंदे के पास जाता है। ये नहीं कि कुछ बंदे के पास गया कुछ बंदे के पास नहीं गया। अगर आप उस बंदे को भेजना है तो आपको कुछ एड सर्विस लॉन्च करेंगे, जैसा कि आपको Facebook, Instagram वगैरह में होता है, यहाँ पर वैसा नहीं होता है। तो जो भी आप यहाँ पर कंटेंट शेयर करते हैं वो सारे लोगों के पास जाता है, इसलिए लोग telegram को ज़्यादा यूज़ करते हैं। सो आप ऐसे कंटेंट ही शेयर करो जो कि पायरेसी और इलीगल नहीं हो। और जहाँ तक मैं समझता हूँ केवल मूवी चैनल ही बैन नहीं होगी, उससे रिलेटेड और भी जो भी इलीगल चैनल चल रही है, जैसे कि हैकिंग से रिलेटेड या कोई भी डार्क वेब से कुछ भी डेटा सेल हो रहा है, बहुत सारी ऐसी चैनल हैं जो कि आपके नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार वगैरह के डेटा को सेल किया जाता है वहाँ पर। और बहुत सारी ऐसी प्राइवेट चैनल हैं जहाँ पर बहुत सारी इलीगल चीज़ें हो रही है, उन सारे चैनलों को भी धीरे धीरे क्लीन किया जाएगा। सो बेहतर होगा अगर आप उस टाइप के कंटेंट बनाते हो तो आप अपना प्लेटफॉर्म ही स्विच कर दो, और अगर telegram पर रहना चाहते हो तो आपको सारे कंटेंट क्लीन करने होंगे। और दूसरा, अगर आपका एक ही अकाउंट से मल्टीपल चैनल है और जो मल्टीपल चैनल है वो सारे कुछ ना कुछ इलीगल या पायरेसी रिलेटेड कंटेंट शेयर करते हैं, तो बेटर रहेगा कि आप पहले उसकी ऑनरशिप को ट्रांसफ़र कर लो और उसके बाद उसके कंटेंट को डिलीट कर दो। इससे अच्छा ये होगा कि अगर आपका एक चैनल बैन होता है तो उससे रिलेटेड अदर चैनल को स्पेयर कर दिया जाएगा। यहाँ पर ऐसा ही बहुत बार देखने को मिला है कि अगर एक ऑनर है तो उसके सारे चैनल को एक साथ ही बैन कर दिया जाता है, इवन if वो पायरेटेड चैनल नहीं है तब भी। तो ये सारे कुछ प्रिकॉशन आपको लेने पड़ेंगे अगर आप अपना चैनल को telegram पर रखना चाहते हो तो। सो इतना ही था इस वीडियो में, आगे और भी वीडियोज आएगी। So please stay tune to my channel. अगर आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर लो, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर भी कर देना। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।